नमस्कार मेरे चानल में आपका स्वागत है अक्सर हम मलाई से गी निकलने के बाद में जो मावा बसता है उसको हम फेक देते हैं लेकिन उसी मावे से बहुत ही टेश्टी मिटाई बनती हैं आज हम उसी मावे से बहुत ही टेश्टी मिठाई बनाने वाले हैं, आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजे, ताकि आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिले, उसी मावे से हमने यह टेश्टी मिठाई बनाए हैं, यह देखी है एक हम मिठाई तोड़कर देखते हैं यह देखिए कितनी सौफ्ट पनी है और कितने पड़ से तूट रही है तो चलिए अब हम मिठाई बनाते हैं मलाई से घी निकालने के बाद में जो मावा बसता है हमने यह मावा लिया है मिठाई बनाने के लिए हम ऐसे मोटे तल्ले के कडाई लेंगे इसमें हमने पहले मिठाई बनाए है कडाई में हम देड़ गिलास दूर डालेंगे और इसको हम तेज आच में पका लेंगे दूद अभी उबल रहा है, हम इसको चम्मस से ऐसी चलाती हुए, तेज ख्लेम में इसको हम पका लेंगे चम्मस से हमें लगातार इसको चलाते रहना है, और ये मलाई काट की निकालना है दूद अभी गाड़ा हो चुका है, अभी हम इसमें शक्कर डालेंगे, शक्कर आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, शक्कर डालने के बाद में ये दूद थोड़ा सा पतला होता है, अभी हम इसमें इलाइची पाउडर डालेंगे, और इसको अच्छा पकने देंगे, ये चलाते हुए लगातार इसको पका लेंगे, गैस का फ्लेम भी हम मीडियम कर लेंगे, ये देखिए ये मावा भी दूद में पक रहा है, इसको चम्मस से हम चलाते रहेंगे, ये मिश्टन अभी गाडा हो रहा है, तब तक हम इसको जमाने की तयारी कर लेंगे, हम एक थाली में घी लगा लेंगे, पुरा फाइला लेंगे उसको, इस तरीके से, ये मिश्टन अभी गाडा हो रहा है, अभी हम इसको और दो मिनिट मीडियम क्लेम में पका लेंगे, मावे की मिठाई अच्छे से जमेंगी, कि नहीं जमेंगी, ये चेक करने के लिए हम प्लेट में एक छोटा सा भाग लेंगे, उसको हातों पे गोल गुमाएंगे, ये देखी अच्छे से गोल बन चुका है, अभी हम ये मिठाई को एक थाली में निकाल लेंगे, ये पूरी तरह अभी पक चुकी है, ये थाली में अभी हम ये पुरा निकाल लेंगे, गरम गरम ही हम ये चमच की मदद से इसको सेट करेंगे, और हलका सा थंडा होने के बाद में इसको हलके से हम सेट कर लेंगे, हलके से दबा के, ये देखिए, पुरा सेट हो चुका है, अभी हम इसको एक घंटा रूम टेमपरेचर पे थंडा होने के लिए रख देंगे, और इसको हम बाद में कट कर लेंगे, ये देखिए, ये हम निकालके देखते हैं यह दीरे से निकालेंगे यह देखिए यह देखिए फ्रेंड्स गी निकलने के बाद जो मावा बसता है उससे हमने यह बहुत ही टेश्टी मिठाई बनाई है यह हम तोड़कर देखते एंगे न देखिए इतनी साफ्ट वनी है और कितने पट से तूट रही है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक किजे सब्सक्राइब किजे और शेयर किजे थैंक यू